नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। दोस्तों बात करने वाले हैं बाजार के अंदर अब तक क्या देखा आपने कि लगातार जिस तरीके की रिकवरी होती हुई नजर आई है, जीडीपी का डेटा भी हम लोगों के सामने आ चुका है, बाजार के सेंटीमेंट जिस तरीके से पॉजिटिव हम लोगों को बनते हुए नजर आ रहे हैं, तो क्या प्लानिंग जो हमें अगले वीक के लिए करके रख लेनी चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि बाजार के अंदर हमें दोनों तरफ के मूव देखने को मिले। जिस तरीके से अगर हम बात करें पिछले वीक की, तो आपको मार्केट ऊपर भी बराबर जाता हुआ नजर आया, मार्केट के अंदर आपको प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिली है, बट क्या कि वापस से रिकवर जो है मार्केट होता हुआ नजर आया। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि अगर nifty की बात करें तो 13,145 का हाई बनाया गया। अब सबसे बड़ा टास्क ये होने वाला है कि कब जो है वापस से nifty इसको ब्रेक करने के बाद में एक नया हाई बनाता है। तो दोस्तों इस चीज़ के लिए हमें प्री प्लानिंग पहले से कर लेनी चाहिए। दोस्तों हम बात करने वाले हैं बाजार के सेंटीमेंट्स के बारे में, मूड के बारे में, और इस वीक इस वीक के अंदर जो है किस तरीके की चाल जो है बाजार के अंदर बनती हुई नजर आ सकती है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि लगातार जिस तरीके से राहत पैकेज और भारी विदेश का निवेश इस समय जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट रखता है, जिस तरीके से बाजार के अंदर आपको लगातार बढ़त देखने को मिली है, तो हो सकता है कि आगे भी कुछ मूवमेंट इस तरीके के आपको बनते हुए नजर आए। तो पिछले चार हफ्तों की बात करें तो लगातार तेज़ी का मूवमेंट आपने देख ही लिया है फिलहाल में। अब अगला हफ्ता है किस तरीके के सेंटिमेंट्स बनते हुए नजर आ सकते हैं, इसके बारे में ज़रूर बात करने वाले हैं। अगर बात करें नवंबर से लेकर अब तक तो कुल टोटल मार्केट कैप उसके अंदर आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रही है, लगभग सोलह पॉइंट टू फोर लाख करोड़ रुपए के आसपास बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अगर बात करें मार्च के निचले स्तर से तो सेंसेक्स में लगभग सत्तर परसेंट के आसपास तक बढ़त देखने को मिल रही है और nifty के अंदर भी आपको सत्तर प्रतिशत से ज़्यादा की बढ़त देखने को मिल रही है। तो फिलहाल में क्या है कि नवंबर का महीना काफ़ी तेज रह चुका है अब तक अगर nifty के प्रोस्पेक्टस से बात करें तो। जैसे कि आप जानते हैं कि बाजार जो है इस समय नया रिकॉर्ड बनाता हुआ नजर आया। आप जानते हैं कि nifty की अगर बात करें तो तेरह हज़ार एक सौ पैंतालीस पॉइंट के स्तर को छूकर वापस नीचे जो है प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को देखने को मिली है। अब क्या है कि बैंकिंग सेक्टर के अंदर जिस तरह का उछाल हम लोगों को देखने को मिला है, बाकी अदर जो सेक्टर्स हैं उनके अंदर भी आपको इस तरह का मूवमेंट देखने को आगे अगले वीक के अंदर या फिर अगले मंथ के अंदर जिस तरीके से ये मंथ की क्लोजिंग होने वाली है और आगे आने वाले समय में आपको देखने को मिल सकता है। तो बाजार ने जिस तरीके से बैंकिंग सेक्टर की हम बात कर रहे थे, बैंकिंग शेयर के अंदर जिस तरीके से तेज़ी देखने को मिल रही है, HDFC bank प्रमुख भूमिका निभाता हुआ नजर आया। आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो उसके अंदर भी आपको गजब की तेज़ी देखने को मिली। इंडसइंड बैंक की बात करें तो काफ़ी गजब के मूव देखने को मिले। बात करें कोटक बैंक की तो कोटक बैंक ने भी एक नया रिकॉर्ड बनाता हुआ नजर आया। अगर बात करें अप्रैल से लेकर अप्रैल से लेकर अब तक, यानी कि एफडीआई में लगभग पंद्रह परसेंट की बढ़ोतरी और लगभग छः महीने में बात करें तीस बिलियन डॉलर का निवेश हो चुका है। दोस्तों आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कर लीजिएगा कि जितना पैसा लेकर अप्रैल से और अब तक हमारे इंडियन मार्केट के अंदर आया है, तो कहीं ना कहीं अब ये पैसा कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग तो होगा, तो धीरे धीरे करके F I S D I जो अपना माल निकालेंगे कि ऐसे लेवल पर ले जाने के बाद में इस बाज़ार को, तो ये चीज़ जो है आपको ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। दिग्गज शेयरों ने निवेश किया। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि रिलायंस ने एक समय ऐसा था जब मार्केट में बहुत सारे शेयर्स जो है नीचे पड़े हुए थे, बट क्या था रिलायंस गजब की तेज़ी आपको दिखा रहा था। अभी फ़िलहाल में अगर बात करें तो रिलायंस के अंदर ऊपर के स्तर से लगभग छः परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रही है। अगर तेज़ी की बात करें तो HDFC bank में गजब का मूव देखने को मिला है, लगभग इक्कीस परसेंट के आसपास तेज़ी। कोटक बैंक की बात करें तो उसके अंदर भी आपको जो है गजब का मूव देखने को मिला है।
बात करें बजाज फाइनेंस की तो आप देख पा रहे हैं कि लगभग 48 परसेंट से ऊपर इस समय हम लोगों को चढ़ता हुआ नजर आ रहा है। अब बात कर लेते हैं कि कौन-कौन से सेक्टर्स के अंदर तेज़ी बनती हुई नजर आ रही है। तो देखिए गुड्स, कैपिटल एंड गुड्स के अंदर तेज़ी बनती हुई नजर आई, ऑटो सेक्टर के अंदर गजब का मोमेंटम, मेटल सेक्टर के अंदर आपको जो है तेज़ी देखने को मिल रही है, पावर और रियल्टी सेक्टर्स के अंदर भी तेज़ी देखने को मिल रही है। तो अब काफ़ी सारे सेक्टर्स हैं जिनके अंदर तेज़ी बनती हुई नज़र आ रही थी और एक न्यूज़ आई थी राहत पैकेज की, वो भी फिलहाल में जो है उसकी वजह से काफ़ी हाई मोमेंटम बनता हुआ नज़र आ चुका है। तो ये चीज़ आपको मार्केट के अंदर ऑब्जर्व कर लेनी चाहिए। तो मार्केट कैप की बात करें तो बहुत सारी कंपनियां हैं, रिकॉर्ड मार्केट कैप इस, इस समय जो है उनका हो चुका है। लगातार जो है मार्केट कैप के अंदर आपको बढ़त देखने को मिल रही है। जिस तरीके से पैसे के पैसा बाज़ार के अंदर डाला जा रहा है तो ये सारी चीज़ तो आपको देखने को मिल ही जाएंगी। अब नीचे स्तर से जो है, जो है मार्केट के अंदर काफ़ी सुधार देखने को मिल चुका है। अब दोस्तों हम बात करने वाले हैं कि फिलहाल में बाज़ार की जो तेज़ी की पीछे जो वजह है, मेन वजह क्या है। आप जानते हैं कि सबसे पहला तो यह है कि बाहर से आने वाला पैसा, ये सबसे बड़ा मेन कारण है। अगर बात करें तो लगभग पैंसठ हज़ार इकतीस करोड़ रुपए के आसपास जो है इस समय शुद्ध निवेश हो चुका है नवंबर महीने की। तो काफ़ी जो है इंपॉर्टेंट रखता है ये, जिस तरीके से अब आगे आने वाले दिनों के अंदर किस तरीके का जो है निवेश बाहर से जो है होता है। अगर बात करें दूसरा सबसे बड़ा कारण क्या है कि कोरोना की वैक्सीन को लेकर लगातार जिस तरह की खबरें आ रही थी बाजार के अंदर, तो इसी कारण से जो है हम लोगों को मूवमेंट देखने को मिला है। तो आप जानते हैं कि अभी जैसे अमेरिकी राष्ट्रपति इलेक्ट हुए हैं, बिडेन की बात करें तो उसके बाद से भी जो है जितने भी IT sector के शेयर्स थे उनके अंदर गजब का मूव देखने को मिला। तो ये बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से पूरा बाजार बाजार जो है आपको ऊपर की तरफ जो है मूव करता हुआ नज़र आ रहा है। आगे भी तेज़ी जो है जारी रह सकती है। थोड़ा सा आपको जो है संभल के जो है इस मार्केट के अंदर काम करना चाहिए। अब आगे की तेज़ी का क्या अनुमान है, अब आगे के कौन कौन से प्रोस्पेक्टस होने वाले हैं, ऑटो सेल्स के आंकड़े आने वाले हैं, जीएसटी कलेक्शंस के आंकड़े जारी होने वाले हैं, तो इसके मुताबिक जो है आंकड़े पॉजिटिव रहने के अनुमान है। तो माना यही जा रहा है कि अभी फ़िलहाल में जैसे आप जानते हैं कि ऑटो की बिक्री के मामले में अगर बात करें तो ग्रोथ देखने को मिल रही है, तो पॉजिटिवनेस रहेगी तो बाजार के अंदर आपको ऊपर के लेवल भी बनते हुए नजर आ सकते हैं। मार्केट के दिग्गज बता रहे हैं कि लगभग तेरह हज़ार दो सौ से तेरह हज़ार चार सौ के स्तर को भी टच करता हुआ नजर आ सकता है। तो दोस्तों फिलहाल में ये पूरी जानकारी है, इसमें सारी चीज़ हमने आपको बताई है कि बाजार में तेज़ी की वजह कौन-कौन सी है, भारी निवेश है, कोरोना वैक्सीन की खबर है और अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव है। तो मार्केट अभी फ़िलहाल में आपको कैसे मोड़ पर इस समय पहुंच गया है, ऊपर नीचे के दोनों के तरफ के टारगेट बनते हुए नजर आ सकते हैं। आपको बी केयरफुल होकर जो है बाजार के अंदर जो है अपनी पोजीशन बनानी चाहिए। दोस्तों अगर ये पूरी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल SBSCRIBE करके रख लेना ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन सीधे आपके मोबाइल पर मिल सके। Thank you so much for watching.